Hello and welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आप सभी के बीच हाजिर हूँ, जहाँ पे हम आप सभी के सामने लेकर के आए हैं कनाडा का स्पेशल वीडियो, जिसके अंदर आप सभी को दोस्तों हम भ्रमण करके दिखाएंगे आज कनाडा कैसा लगेगा। वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताना। अभी हमारी गाड़ी तैयार हो रही है, जैसे दोस्तों गाड़ी चलती है आगे की तरफ हम बढ़ेंगे। नीचे आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, पहले मैं आपको जूम करके दिखा दूं कितनी ज़्यादा अभी स्नोफॉल हो रही है और कितनी हो चुकी है वो भी आप देख सकते हैं। चारों तरफ दोस्तों गाड़ियों के ऊपर नीचे अगर ज़मीन पे मैं आप सभी को दिखाऊं तो टायरों को लेकर भी आप यहाँ देख सकते हैं, जितनी दोस्तों जहाँ से गाड़ियाँ निकली हैं वहाँ पर जगह बन चुकी है। तो काफ़ी हद तक दोस्तों यहाँ पर साफ़ सफाई रखी जाती है, जैसी स्नोफॉल होती है उसके बाद यहाँ साफ़ कर दिया जाता है। तो चलते हैं दोस्तों, हम शुरू करते हैं अपनी राइड को। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मैं आप सभी को बता दूं, अक्सर हम आप सभी के सामने न्यूज़ लेकर के आते हैं और ज़्यादातर आप सभी के सामने जो स्टडी मटेरियल की वीडियोज़ होती हैं वो प्रोवाइड की जाती है। लेकिन स्पेशल दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को आज कनाडा का ब्लॉग देने वाला हूं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। अब आगे बोर्ड आ चुका है स्टॉप का। स्टॉप का मतलब रुकना, तो हम रुक जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं, ये इंडिया नहीं है जब मर्जी हम आगे चले जाएं। तो अभी भी स्नोफॉल हो रही है और इसी बीच दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे। जैसे ही हमें टाइम मिलेगा, यहाँ से सिग्नल मिल चुका है ग्रीन, तो चलिए दोस्तों आगे का भ्रमण भी आप सभी के साथ करते हैं। तो आप चारों तरफ देखिएगा, पहली चीज़ मैं नोट करने वाली आपको यहाँ बता दूँ कि इंडिया के अंदर आप सभी ने देखा होगा साइकिल मोटरसाइकिल सबके पास मिलेंगी, लेकिन अगर आप दोस्तों बाहर जाते हैं फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर तो आपको यहाँ पर फोर व्हीलर्स ही देखने के लिए मिलेंगी पूरे वीडियो के अंदर। उसका रीज़न क्या है मैं आप सभी को बता दूं, यहाँ पर दोस्तों टू व्हीलर्स बिल्कुल अलाउ नहीं होते हैं, ज़्यादातर या तो साइकिल या उसके बाद दोस्तों आपके पास फोर व्हीलर ही होगा। और अगर यहाँ बात की जाए ठंड की तो इतनी ज़्यादा ठंड है, लगभग माइनस ट्वेल्व के आसपास दोस्तों यहाँ पे जो टेम्परेचर होगा उसकी यहाँ पे हम बात करें। इसी बीच दोस्तों हमारी जो राइड है वो शुरू हो गई है। आप सभी को पूरे का पूरा ब्लॉग हम देंगे गाड़ी के अंदर से, क्योंकि बाहर ठंड बहुत ज़्यादा है और निकलना भी मुश्किल है। तो सारी चीज़ें आप सभी को यहीं से देखने के लिए मिलने वाली हैं। तो देखिए दोस्तों कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताएं। जो भी दोस्तों अगर वीडियो के अंदर आपको अच्छा लगता है उसके बारे में बता सकते हैं, अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप सभी कमेंट बॉक्स के अंदर भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे, हम कनाडा के बारे में और भी काफ़ी चीज़ें आपको घुमाते हैं। यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको दिखा दूँ, आप ये देख सकते हैं कि रोड के ऊपर बिल्कुल भी आइस नहीं है, मतलब कि स्नो कितनी ज़्यादा पड़ी हुई है। लेकिन अगर आप यहाँ स्नोफॉल लगातार हो रहा है लेकिन उसके बावजूद भी सड़क के ऊपर बिल्कुल भी स्नो नहीं है। साइड से आप देख सकते हैं भरा पड़ा है, मतलब इतना अच्छा दोस्तों सफाई कर्मचारी हैं हमारे इंडिया के अंदर। तो मिट्टी जो होती है उसको घरों के अंदर डाल करके चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों एक एक मिनट के बाद बिल्कुल साफ़ कर दिया जाता है। जितनी मर्जी दोस्तों यहाँ पे स्नोफॉल हो जाए, आप सभी को सड़क के ऊपर कोई भी दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलेगी। आप गाड़ी के ऊपर भी देख सकते हैं। और ये जा रही है दोस्तों ट्रेन कनाडा के अंदर, आप सभी यहाँ से ट्रेन को भी देख सकते हैं।
तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे। सभी गाड़ियों के ऊपर स्नो स्नो जो है काफ़ी ज़्यादा जम चुकी है, काफ़ी ज़्यादा ठंड है अगर हम बात करें मौसम की। और आपको नज़ारे बहुत अच्छे इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे एक कॉफ़ी शॉप आ चुकी है, उसके बाद हम आगे से लेंगे लेफ़्ट और उसके बाद आगे का दोस्तों आप सभी को दिखाने वाले हैं नज़ारे। तो वीडियो को अभी के अभी आप सभी लाइक और शेयर बिल्कुल कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते हैं। ब्लॉग के बारे में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो कनाडा का ब्लॉग आप सभी को देखने के लिए मिल रहा है, घर बैठे आप कनाडा विजिट करें, मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अच्छा, कनाडा से याद आया, कनाडा की आप सभी को बतानी है राजधानी क्या है, जिससे कि आप सभी का आईक्यू भी टेस्ट होता रहेगा। तो कैपिटल के बारे में आप ज़रूर बता सकते हैं। तो इसी बीच दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे। तो यहाँ पर जैसे ही हम लेफ़्ट लेंगे उसके बाद हमारी जो राइट है वो शुरू हो जाएगी। अभी हम सोसाइटी के अंदर ही हैं, जैसी सोसाइटी से बाहर निकलते हैं उसके बाद आपको आगे की चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, गाड़ियों के ऊपर इतनी ज़्यादा स्नो जम चुकी है कि निकलने में भी दिक्कत हो रही है और काफ़ी ज़्यादा दोस्तों जो स्नोफॉल हो रहा है। और अब यहाँ से दोस्तों हम नॉन स्टॉप आगे बढ़ने वाले हैं। अब यहाँ से आपको घर देखने के लिए मिलेंगे। आपने एक चीज़ देखी होगी दोस्तों, जो आपको यहाँ घर देखने के मिल रहा है बिल्कुल डिफरेंट तरीके। उसका रीज़न ये है कि अगर यहाँ पे स्नोफॉल होती भी है तो वो उससे क्या होगा कि उनकी छतों पे स्नो नहीं जमा होगी, जिससे कि वो घर गिरने का या टूटने की कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर मैं बात करूँ दोस्तों, सत्तर से अस्सी परसेंट लकड़ी का यूज़ किया जाता है यहाँ पे घर बनाने के लिए। ईंट और पत्थरों की दोस्तों कम यहाँ ज़रूरत पड़ती है, लेकिन फिर भी काफ़ी हद तक बने होते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं बने होते हैं, लेकिन ऊपर की जो शेप होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। अगर यहाँ बात करें ग्रीनरी के बारे में तो ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा होती है। जिस तरीके से इंडिया के अंदर दोस्तों पेड़ लगाने की बात की जाती है, यहाँ पर पहले से इतने ज़्यादा पेड़ लगे हुए हैं कि आप सभी को दोस्तों काफ़ी अलग जो है फीलिंग वो आती है। और अगर स्नोफॉल हो रही हो तो काफ़ी अच्छी है। अगर मैं बात करूँ कनाडा के वेदर की तो ज़्यादातर दोस्तों यहाँ पर ठंड ही रहती है, गर्मी तो बहुत कम देखने के लिए मिलती है। लेकिन जब यहाँ स्नो पड़ती है तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों जम जाती है सड़कों के ऊपर। अगर मैं बात करूँ घरों के ऊपर भी निकलना भी मुश्किल हो जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी किसी तरह का कोई भी दोस्तों यहाँ पर काम नहीं रुकता है। अगर हमारे इंडिया की बात की जाए तो वहाँ पे जैसा कि आप सभी को पता है थोड़ी सी ठंड पड़ती है या फिर थोड़ा ज़्यादा फॉग हो जाता है तो इसी में दोस्तों चार से पाँच दिनों की छुट्टियाँ कर दी जाती हैं। अब यहाँ जो वाइट वाइट आप देख रहे हैं वो बिल्कुल दोस्तों स्नोफॉल हुआ है, काफ़ी ज़्यादा पेड़ों के ऊपर भी जमा हुआ है। इतनी ज़्यादा ठंड के अंदर भी यहाँ पर आप सभी को किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी। सब अपने अपने काम से दोस्तों जाते हैं, किसी का स्कूल हो स्कूल भी जाते हैं, किसी की जॉब है वो अपनी जॉब पर भी जाते रहते हैं। जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग के अंदर मैंने आप सभी को बताया कि यहाँ पर बाइक का दोस्तों जो है कहीं ना कहीं यूज़ बहुत ज़्यादा कम किया जाता है, होते ही नहीं है। ज़्यादातर दोस्तों सबके पास फोर व्हीलर्स ही देखने के लिए मिलती हैं। और हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे और भी आप सभी को दिखाने वाले हैं। काफ़ी अच्छा दोस्तों ब्लॉग आप सभी को मिलेगा। इतनी ठंड में और ज़्यादा आप सभी को ठंड लग जाएगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर तो कर ही दीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे।
जैसा कि आप सभी देख ही रहे हैं, स्नोफॉल काफ़ी ज़्यादा हो रही है। इसका एक दो नुकसान भी है, वो भी मैं आप सभी को बता दूं। जिस तरीके से दोस्तों यहाँ स्नोफॉल हुई पड़ी है, अगर आपको कहीं घूमने का दिल करता है तो दोस्तों वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्नो होगी। अगर आप किसी पार्क में जाना चाहते हैं, कहीं पर ही विजिट करना चाहते हैं। वैसे अगर मैं बात करूँ कनाडा की ग्रीनरी काफ़ी ज़्यादा है। मैं दोस्तों आपसे को एक बार और वीडियो प्रोवाइड करूँगा जिसके अंदर दोस्तों मैं दिखाऊंगा कितनी ज़्यादा ग्रीनरी है, लेकिन हैवी स्नोफॉल की वजह से वो दोस्तों अभी आप सभी को देखने के लिए नहीं मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बर्फबारी हो रही है पिछले कई दिनों से। इस वजह से भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कार के शीशे के ऊपर भी फॉग काफ़ी ज़्यादा जम चुकी है। लेकिन अगर एक चीज़ आप सभी को देखने के लिए मिलेगी वो होगी दोस्तों यहाँ के घरों की। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा अपनी कॉलोनियों के अंदर किसी का घर लाल होता है, किसी का पीला होता है, किसी का नीला होता है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों कंडीशन बिल्कुल डिफरेंट होती है। जो चीज़ें आप सभी को यहाँ देखने के लिए मिलेंगी बिल्कुल सेम टू सेम एक ही कलर के घर आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे। अभी कुछ ज़्यादा अंधेरा हो चुका है क्योंकि फॉग काफ़ी ज़्यादा है और ऊपर से स्नोफॉल हो रहा है, जिस वजह से गाड़ी को थोड़ा स्लो चलाना पड़ रहा है। आगे मैं आप सभी को दिखाऊंगा, जैसे कि मैंने अपनी बात को कहा कि आपको जो घरों का पेंट भी होगा वो भी लगभग एक जैसा ही देखने के लिए मिलेगा। ऐसा नहीं है किसी का लाल, किसी का हरा, किसी का पीला होगा। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है और साथ में घरों को दोस्तों एक ही लेवल के अंदर बनाया गया है। तो फ़िलहाल रेड लाइट हो चुकी है, यहाँ पर कोई भी ट्रैफिक हवलदार नहीं है। अगर इंडिया होता तो एक मिनट में हम आगे निकल जाते धक्का मार के, लेकिन यहाँ पे अलाउ बिल्कुल भी नहीं है। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। कार के शीशे के ऊपर भी आप देखेंगे तो बर्फ़बारी जम चुकी है, काफ़ी ज़्यादा ठंड है। तो जैसे ही यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं, आगे आपको आगे की चीज़ें और भी दिखाते हैं। तो अब वहाँ से दोस्तों हम आगे बढ़े हैं। अब अगर आप लेफ़्ट और राइट साइड में देखेंगे तो घरों के कलर आपको बिल्कुल सेम टू सेम देखने के लिए मिलेंगे, चाहे विंडो का कलर हो या फिर घर का हो। और ऊपर के डिज़ाइन को लेकर मैंने आप सभी को पहले ही बता दिया था, उसका रीज़न यही होता है कि यहाँ हैवी स्नोफॉल होती है। स्नोफॉल के चलते अगर हमारी तरफ के घर बन जाएंगे, चारों तरफ दीवारियाँ खड़ी कर देंगे, तो उनसे क्या होगा, बर्फ़ ऊपर ही जम जाएगी और घर नीचे गिर जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आपको ग्रीनरी के बारे में बताया हुआ है, काफ़ी ज़्यादा देख सकते हैं स्नोफॉल के चलते लगभग दोस्तों वो भी यहाँ वाइट वाइट ही हो गया है। तो अब साइडों से आप देखेंगे कितनी ज़्यादा बर्फ़ यहाँ जमी हुई है, तो ठंड में और भी ज़्यादा आप सभी को ठंड लग रही होगी। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बिल्कुल बताना ना भूलें कौन सा सीन आप सभी को ज़्यादा अच्छा लगा, और साथ में दोस्तों आप सभी को वीडियो कैसा लगा इसके बारे में ज़रूर बताएं। और वीडियो को लाइक तो बनता है क्योंकि आप सभी को दोस्तों कनाडा विजिट कराया गया इतनी ठंड के अंदर। तो चलते दोस्तों आगे और भी काफ़ी चीज़ें आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी। अगर आप राइट साइड में देखेंगे ब्लैक कलर में, ये दोस्तों स्नो को हटाने की कोशिश की जा रही है। इतना बड़ा रोड है पूरा दोस्तों स्नोफॉल से भर गया है और लगभग दोस्तों पंद्रह से बीस मिनट के अंदर इसको खाली किया जाएगा, जिससे कि दोस्तों आम चीज़ें क्लियर हो जाएँ। एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, जिस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं जब से वीडियो शुरू हुआ आप सभी ने एक चीज़ नोट की होगी कि हमारी गाड़ी बिल्कुल एक साइड में चल रही है। और साथ में आप सभी को एक और यहाँ चीज़ मैं बताना चाहूँगा, जिस तरीके से इंडिया के अंदर आप सभी को देखने को मिलता है, रोड के ऊपर डिवाइडर्स देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर दोस्तों आपको रोड में कोई भी डिवाइडर देखने के लिए नहीं मिलेगा। जिस साइड में आपकी कार चल रही है उसी में आप सभी को चलाते रहेंगे। अगर आप ओवरटेक करना चाहते हैं, जैसे कि एक सड़क पर दो साइड चीज़ें हैं, जैसे कि आपको यहाँ देखने को मिलेगा सामने से कार आ रही है, अब ये जा रही है इधर से, वो जा रही है दोस्तों उधर से, तो सेम चीज़ यहाँ पर दोस्तों फॉलो की जाती है कि ऐसा नहीं है कि अगर हम ओवरटेक करना चाहते हैं, देखा सामने से कोई नहीं आ रहा है तो हम दोस्तों उधर की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दोस्तों, हर एक घर के सामने ग्रीनरी आप सभी को देखने के लिए मिलेगी, हर एक घर एक सीक्वेंस के अंदर ही आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। और बर्फ़ की तो दोस्तों यहाँ क्या बात करें, काफ़ी ज़्यादा हैवी स्नोफॉल आप सभी को देखने के लिए मिला है कनाडा के अंदर। और साथ में आप सभी को एक और चीज़ काफ़ी कॉमन देखने के लिए मिलेगी, जैसे कि इंडिया के अंदर आप सभी को जो भीड़ भाड़ देखने के लिए मिलती है, वो चीज़ आप सभी को यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है कि स्नोफॉल की वजह से लोग घर के बाहर नहीं हैं। यहाँ पर जो मार्केट होती है, मार्केट को लेकर भी मैं आप सभी को कुछ चीज़ें बता दूँ। सड़कों के ऊपर दोस्तों कहीं पे भी कोई शॉप नहीं होती, एक अलग से दोस्तों स्पेशल जगह दी जाती है, उसी में आप सभी को मार्केट देखने के लिए मिलती है, चाहे वो सब्जी मार्केट हो या फिर क्लॉथ मार्केट हो या फिर शू मार्केट हो, सबकी अलग अलग दोस्तों एक स्पेशल मार्केट बनी हुई है, उसी के अंदर आप सभी को जो शॉप्स है वो देखने के लिए मिलेंगी। कहीं पर ऐसे ही दोस्तों आप सभी को शॉप देखने के लिए नहीं मिलती है। तो काफ़ी अच्छा दोस्तों जो है कनाडा विजिट आप सभी को लगा होगा। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो वीडियो के बारे में कमेंट करके बताएं, साथ में वीडियो को लाइक और शेयर तो कर दें। और अगर बात करें दोस्तों स्नोफॉल की, तो काफ़ी हैवी स्नोफॉल है जो आप सभी को यहाँ देखने के लिए मिल रहा है। तो दोस्तों कनाडा का स्पेशल वीडियो के अंदर अगर मैं बात करूँ, मुझे जो सबसे अच्छा लगा वो यही था, वो है यहाँ की साफ़ सफाई और ग्रीनरी। मेन चीज़ अगर मैं आपको बताऊँ तो कम से कम दो से ढाई फुट तक दोस्तों बर्फ़ जो है पड़ी हुई है चारों तरफ। उसके बावजूद सड़कों के ऊपर भी दोस्तों आप सभी को बिल्कुल जो बर्फ़ आ रही है वो देखने के लिए नहीं मिलेगी। ऐसा नहीं है कि स्नोफॉल बंद हो गई है, लगातार दोस्तों जो है स्नोफॉल जारी है, लेकिन उसके बावजूद जो सफाई कर्मचारी हैं वो अपना काम दोस्तों समय समय से करते रहते हैं, स्नो को साइड से हटा करके रखते हैं, जिससे कि आने जाने में किसी को कोई दिक्कत देखने के लिए ना मिले। लेकिन काफ़ी ज़्यादा जो प्रॉब्लम वो आती है, ये मैं आप सभी को बताया था कि ग्रीनरी के बारे में काफ़ी अच्छा दोस्तों लुक देखने के लिए मिलता है जब यहाँ स्नोफॉल नहीं होता है, लेकिन फिलहाल आप सभी को वो देखने के लिए नहीं मिल रहा। उसका रीज़न सिर्फ और सिर्फ इतना है कि यहाँ पे दोस्तों अभी काफ़ी ज़्यादा हैवी स्नोफॉल हो चुका है, जिस वजह से ग्रीनरी का आपको जो फ़ायदा वो देखने के लिए नहीं मिलेगा। और काफ़ी ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे मैं बात करूँ, काफ़ी तीन चार दिनों से धूप भी नहीं निकली है, जिस वजह से भी आप सभी को यहाँ पे कोई थोड़ी सी दोस्तों जो है मौसम में अंधेरा अंधेरा सा देखने के लिए मिल रहा होगा, उसका रीज़न भी यही है। दोस्तों ये था पूरा का पूरा कनाडा का आप सभी को ब्लॉग। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा, और अगर वीडियो को पसंद आया तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। पूरे वीडियो के अंदर हमने जहाँ जहाँ घूमा आप सभी ने देखा कि हर जगह पर दोस्तों एक ही तरह के घर आप सभी को देखने के लिए मिले, और घरों के बाहर भी दोस्तों आपको देखने के लिए मिला तो वो थी फोर व्हीलर।
एक भी पूरे के पूरे वीडियो के अंदर आपको टू व्हीलर देखने के लिए नहीं मिली होगी, जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग के अंदर आप सभी को बताया था। तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें अच्छी लगी दोस्तों कमेंट करके बताएं, साथ में वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। तो ये था दोस्तों पूरा का पूरा कनाडा को लेकर ब्लॉग। अभी एक मिनट का वीडियो और है आप सभी के लिए, आप सभी उसको अच्छे तरह से देख सकते हो। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो बहुत पसंद आया होगा। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye bye and thank you, thank you for watching this video. साथ में कल मैंने एक दोस्तों स्पेशल वीडियो बनाया था जो कि आप सभी ने देखा हो, चलता हुआ ग्लेशियर। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हो तो हमारे यूट्यूब चैनल पर जा सकते हैं, उनहत्तर हज़ार स्पेशल। उसके ऊपर आप सभी को वीडियो देखने के लिए मिलेगा। लगभग दो से तीन मिनट का वो वीडियो था जिसमें मैंने चलता हुआ ग्लेशियर बर्फ़ को लेकर ही वीडियो बनाया था। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतने ब्लॉग के अंदर मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। अब हम मिलेंगे दोस्तों अपनी अपडेट के लेकर, जो भी न्यूज़ आप सभी को प्रोवाइड की जाती है उसी वीडियोज़ के अंदर। ये दोस्तों काफ़ी अच्छा एक पार्क है जो कि फिलहाल स्नोफॉल की वजह से बिल्कुल वाइट वाइट हो चुका है और इसके अंदर दोस्तों ना तो अभी हम जा सकते हैं और ना ही गाड़ी के बाहर भी निकल सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों गाड़ी के बाहर का वीडियो तो आप सभी को नहीं मिला, लेकिन बाहर से दो चीज़ें देखने के लिए मिली वो काफ़ी दोस्तों अमेजिंग हुई, काफ़ी अच्छी आप सभी को लगी होंगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर तो कर दीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को दबा लें। तो फिलहाल दोस्तों इस ब्लॉग के अंदर मेरे हिसाब से इतना ही था, जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने आप सभी को दिखा दी हैं। एक बार दोस्तों जैसे ही भी चीज़ें अगर एक अगर यहाँ पे स्नोफॉल थोड़ा सा कम होता तो और भी आप सभी को इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने के लिए इसके अंदर मिल सकती थी। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye bye, thank you, thank you for watching this video.